Hi friends, welcome to learn academy. West Bengal government ITI 2022। तो फर्स्ट अलॉटमेंट का जो रिजल्ट है वो ऑलरेडी पब्लिश हो चुका है और मैंने सुबह ही वीडियो बना दिया है, अगर आप देखे नहीं हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। इसके बाद स्टूडेंट को क्या करना है, पेमेंट किस प्रकार आप करेंगे, ठीक है, अलॉटमेंट की रिजल्ट कैसे चेक करेंगे, इसके बाद ऑटो अपग्रेडेशंस क्या है, तो सभी कुछ इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बता दूं, जो भी कैंडिडेट यहाँ पे फर्स्ट फ्रेज के अलॉटमेंट में सेलेक्ट हुए, चाहे एम ग्रुप के स्टूडेंट हो चाहे ई ग्रुप के स्टूडेंट हो, ठीक है, गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर I T Is में, तो आपको सबसे पहले जो है यहाँ पे आठ जुलाई से पहले आपको पेमेंट जो है वो कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये भी लिखा गया है कि जो भी कैंडिडेट जो कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं वही जो है ऑटो अपग्रेडेशन मेथड जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। ये ऑटो अपग्रेडेशन मेथड क्या है वो आपको अब मैं आपको शेयर करूँ। चलिए आपको लॉगिन कर लेते हैं अब। तो गाइस जो भी कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट किए होंगे ऐसे करके यहाँ पे देख सकते हैं आप अलॉटमेंट और एडमिशन स्टेटस में आपको दिखेंगे। मान लीजिए कोई भी स्टूडेंट के यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है, यानी not found या कुछ भी, तो आप सेलेक्ट नहीं हुए हैं फर्स्ट फेज में, आप सेकंड फेज के लिए वेट कीजिए। दूसरा बात बता दूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में, यहाँ पे सॉरी लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं कि अलॉटमेंट लेटर और पेमेंट एडमिशन फ़ीस की जो पोर्टल है वो आ चुकी है। तो गाइस जैसे आप अलॉटमेंट लेटर पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपका नाम, जनरल रैंक यहाँ पे, उसके बाद देखिए कौन सी गवर्नमेंट आईटीआई में आप अलॉट हुए हैं वो भी यहाँ आपको दिख जाएंगी। इसके बाद कौन से ट्रेड के लिए, ठीक है, उसके बाद देखिए कौन सी चॉइस में आपको कॉलेज सेलेक्ट किए हैं, जैसे यहाँ पे तीन नंबर पोजीशन में जो है आपको सेलेक्ट किए हैं। इसके बाद और एक बात यहाँ पे, ये जो आप देख रहे हैं आईटीआई अप्रूव स्टेटस, काफ़ी सारे स्टूडेंट की यहाँ पे not approved होगा। देखिए जो स्टूडेंट यहाँ अप्रूव्ड हैं जिनका, वही अभी पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ जिस कैंडिडेट का अप्रूव नहीं होगा वो अभी पेमेंट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो गवर्नमेंट आईटीआई की तरफ से आपकी डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर देंगे, जिस कॉलेज से आप सेलेक्ट हुए हैं उसके बाद ही जो है आप पेमेंट को कर सकते हैं, ठीक है। आप पेमेंट कैसे करेंगे वो भी आपको बता दूं। तो एडमिशन फीस के पेमेंट पे अगर आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आप गवर्नमेंट कोटा पे अगर आपकी सिलेक्शन हुआ है तो फोर हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ जो है आपको पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप आईएमसी कोटा पे सेलेक्ट हुए हैं तो ये आपको जो है पेमेंट देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आपको ये बता दूं कि ऑटो अपग्रेडेशन है क्या। देखिए अगर आप ऑटो अपग्रेडेशन में क्लिक करते हैं, देखिए आप अगर क्लिक करते हैं फीस पेमेंट कर देने के बाद, तो देखिए यहाँ पे क्या लिखे गया है। अगर आप ऑटो अपग्रेडेशन को सेलेक्ट करते हैं तो आप नेक्स्ट नेक्स्ट फ्रेज के लिए चले जाएंगे, ठीक है। वहाँ आपकी ऊपर की जो कॉलेजेस होंगे जहाँ से आप सेलेक्ट किए होंगे उनकी चॉइसेस अगर सीट रहेंगी तो आपको सेलेक्ट आपको चॉइसेस मिलेगा। अगर मान लीजिए अगर आपको सेकंड फेज में कोई सीट अलॉट नहीं होते हैं, ठीक है, तो क्या है वो सीट जो है आपको वापस मिल जाएंगी। और मान लीजिए कि सेकंड फेज में अगर आपकी अलॉट हो जाते हैं सीट, तो ये जो फर्स्ट फेज़ में आपको जो कॉलेज अलॉट हुएंगे वो आप आपसे ले लेकर दूसरे कैंडिडेट को दे दिए जाएंगे और सेकंड फेज़ में जो आपको मिलेगा वो आपको जो है एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब मान लीजिए कोई भी स्टूडेंट को अगर मिलेंगे ही नहीं सेकंड फेज़ में, तो क्या है, ये जो आप फर्स्ट फेज़ की अलॉटमेंट में जो आपकी सीट है वो आपके पास आ जाएंगी। यहाँ पे यहाँ पे आप देखते नीचे आएंगे तो सारे ही पेमेंट की जो फीस है वो आपको शो हो जाएंगी, ठीक है। तो सारे स्टूडेंट जो हैं, जो जो कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं, आप पेमेंट कर लीजिएगा ऐसे कर। तो उम्मीद करता हूँ कि ऑटो अपग्रेडेशन मेथड क्या है वो आपको पता चल गया होगा। अगर आप मुझसे पहले से पूछेंगे ऑटो अपग्रेडेशन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो ज़रूर आप कर सकते हैं, क्योंकि आपको अगर मान लीजिए सेकेंड फेज़ में अगर आपको सीट अलॉट नहीं होते हैं तो आपको तो जो फर्स्ट फेज़ में है वो आपको मिल ही जाएंगे, ठीक है। तो यही सब कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट था। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।